दोस्तों, बजाज फिनसर्व लिमिटेड के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग 28 जुलाई 2022 को हुई थी और इस मीटिंग में शेयर स्प्लिट और बोनस इशू की अप्रूवल दे दी गई थी और इस पर मैंने पहले भी एक वीडियो बनाया हुआ है। आप आई बटन को क्लिक कर इस वीडियो को ज़रूर देखें ताकि आपको इस बोनस इशू और शेयर स्प्लिट की पूरी जानकारी मिल सके। इस शेयर स्प्लिट में कंपनी अपने इक्विटी शेयर्स की फेस वैल्यू को पाँच रुपये पर इक्विटी शेयर से घटाकर एक रुपया पर इक्विटी शेयर करने वाली है। तो इस शेयर स्प्लिट का रेशियो फाइव इस टू वन है और ये कंपनी वन इस टू वन के रेशियो में बोनस इशू भी कर रही है। तो जो इफेक्टिव रेशियो बनकर आ रहा है वो है टेन इस टू वन। तो अगर रिकॉर्ड डेट पर आपके पास इस कंपनी के एक शेयर होंगे तो आपके एक शेयर दस शेयर में कन्वर्ट हो जाएंगे। तो अगर रिकॉर्ड डेट पर आपके पास इस कंपनी के दस शेयर होंगे तो ये दस शेयर एक सौ शेयर में कन्वर्ट हो जाएंगे। कंपनी ने इस शेयर स्प्लिट और बोनस इशू की रिकॉर्ड डेट 14 सितंबर 2022 फिक्स की थी। तो ये शेयर 13 सितंबर को यानी कि आज एक्स बोनस और एक्स स्प्लिट हो जाएगा। तो इस बोनस इशू और शेयर स्प्लिट का फ़ायदा उठाने के लिए इस शेयर की लास्ट बाइंग डेट 12 सितंबर 2022 थी। तो ऐसे शेयर होल्डर जिन्होंने इस शेयर को 12 सितंबर तक बाई किया है या 12 सितंबर तक होल्ड किया है तो वो इस बोनस इशू और शेयर स्प्लिट के लिए एलिजिबल हो जाएंगे। 13 सितंबर 2022 यानी कि आज इस शेयर का एक्स बोनस और एक्स स्प्लिट डेट है। तो अगर आप आज इस शेयर को बाई करते हैं तो आप इस बोनस शेयर्स और शेयर स्प्लिट के बेनिफिट के लिए एलिजिबल नहीं होंगे। इस शेयर का कल का क्लोजिंग का प्राइस सत्रह हज़ार एक सौ अड़तीस रुपये के आसपास है। तो आज प्री ओपनिंग में ही इस शेयर में प्राइस एडजस्टमेंट होगा और इस शेयर का प्राइस एक हज़ार सात सौ चौदह रुपये के आसपास हो जाएगा। तो इस शेयर में लगभग नब्बे परसेंट की गिरावट दिखेगी, लेकिन ये कोई गिरावट नहीं, ये एकमात्र प्राइस एडजस्टमेंट होगा। तो आपको आज के इस शेयर के प्री ओपनिंग में ही नब्बे परसेंट का प्राइस एडजस्टमेंट दिखेगा। दोस्तों, अब तो आप ये समझ ही गए होंगे कि इस बोनस इशू और शेयर स्प्लिट के बाद इमीडिएटली आपको कोई बेनिफिट नहीं होने वाला है, क्योंकि आपके पास नंबर ऑफ शेयर्स तो बढ़ जाएंगे लेकिन प्रोपोर्शनेटली शेयर के प्राइस में गिरावट हो जाएगी। लेकिन आपको लॉन्ग टर्म में बेनिफिट हो सकता है, जैसे कि इस शेयर स्प्लिट के बाद इस शेयर का प्राइस सत्रह हज़ार एक सौ अड़तीस से गिरकर एक हज़ार सात सौ चौदह रुपये हो जाएगा। तो ऐसे इन्वेस्टर जो इस शेयर के ज़्यादा प्राइस हो जाने के कारण इस शेयर में इन्वेस्ट नहीं करते थे, वो भी प्राइस में शार्प गिरावट के कारण इस शेयर में इन्वेस्ट करने लगेंगे और इस शेयर की लिक्विडिटी बढ़ जाएगी। तो इससे भी आपका फ़ायदा हो सकता है। और अगर कंपनी बाई बैक लाती है या डिविडेंड देती है तो भी आपको इसका फ़ायदा हो सकता है, क्योंकि आपके पास नंबर ऑफ शेयर्स बढ़ जाएंगे।
तो दोस्तों, आप इस वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को अधिक से अधिक लोगों के साथ शेयर भी करें। बहुत बहुत धन्यवाद।